Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 एंड 12 और ये दोनों क्वेश्चंस भी 2019 में पूछे गए हैं। 2019 CHS entrance, 2019 CHS entrance में। ओके, तो ध्यान दीजिएगा, three metallic solid cubes whose edges are 3 centimeter, 4 centimeter and 5 centimeter are melted and formed into a single cube. The edge of the cube so formed is. तो थ्री मेटालिक सॉलिड क्यूब्स को क्या किया गया, मेल्ट कर दिया गया और मेल्ट करके एक बड़ा सा क्यूब बना दिया गया, सिंगल क्यूब। तो बताइए कि जो एज, जो नया क्यूब बना हुआ है उसका एज क्या होगा। तो ध्यान दीजिएगा, हमारे पास ये जो मेल्ट करके बनेगा नया वाला क्यूब, उसका वॉल्यूम वही होगा जो इन तीनों को मिला करके होगा। मीन्स वॉल्यूम जो होगा बड़े वाले का, मतलब कि जो बिगर क्यूब का होगा, वह इक्वल होगा V one plus V, V, V two plus V three. Means तीनों क्यूब्स के वॉल्यूम के सम के बराबर होगा। मीन्स यहां पर लिख सकते हैं, मान लीजिए कि ए है आपका एज, तो ए क्यूब बराबर हो जाएगा यहाँ पर A one cube plus A two cube plus A three cube. आपको वॉल्यूम का क्यूब करना पड़ेगा, मतलब कि ए वन क्यूब क्या होगा, थ्री का क्यूब हो जाएगा, थ्री का cube plus A two means four का क्यूब, सेकेंड वाले क्यूब का क्यूब हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा फाइव का क्यूब। अब यहाँ पर ए निकालना हमें है क्योंकि यही है ए जो है एज है नए वाले क्यूब का। यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन प्लस फोर फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटीन फोर जा sixty four plus twenty five five जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव। इनको ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए five six nine nine and seven sixteen का six, one carry over and one and two three, three and six nine, nine and two eleven का one, one carry over and one one two, two hundred sixteen centimetre cube. So यहाँ पर मिल गया ए बराबर, यहाँ पर क्यूब रूट ले लेंगे तो मिलेगा आपको सिक्स, तो सिक्स सेंटीमीटर मिल गया आपको एज। और पूछा क्या है, edge of the cube, means six centimetre is answer, मतलब कि पहला वाला आंसर आपका है। ओके, तो ये आपका क्वेश्चन जो है क्लास एट्थ के मेंसुरेशन में दिया हुआ है, मीन्स आर एस अग्रवाल में दिया हुआ है और आर डी शर्मा में भी दिया हुआ है। ओके, तो ये सिंपल क्वेश्चन है। Okay, question number twelve, the dimensions of a metallic cuboid are इतना इतना इतना। अब दे दिया यहाँ पर डायमेंशंस दे दिया है एक मेटालिक क्यूबाइड का, क्यूबाइड यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर दे दिया लेंथ और ये ब्रेथ और ये हाइट, डायमेंशन मिल गया है। अब कह रहा है कि इट इज मेल्टेड, अब इस क्यूबाइड को मेल्ट कर दिया गया and recast into a cube, और उसको फिर से रिकास्ट कर दिया गया। रिकास्ट मतलब कि फिर से नया चीज बनाना, ठीक है। तो नया बना गया क्या, क्यूब बनाया गया। अब अब क्यूब बनाया गया तो पूछा है कि the surface area of the new cube is, तो जो नया क्यूब बना है उसका सरफेस एरिया कितना होगा। तो क्या करना पड़ेगा आपको, पहले इस क्यूब का एज निकालना पड़ेगा और एज निकालने के बाद सरफेस एरिया निकालनी होगी। मीन्स हम यहाँ पर कैसे यूज करेंगे, तो हम जानते हैं कि वॉल्यूम ऑफ वॉल्यूम ऑफ जो क्यूबाइड होगा वो बिल्कुल इक्वल होगा वॉल्यूम ऑफ क्यूब के, क्योंकि वॉल्यूम मेल्ट होने पर चेंज नहीं होता, बस सरफेस एरिया चेंज हो जाता है, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब कितना होगा यहाँ पर, वो तो हमें निकालना है, तो ये होगा ए क्यूब। मान लेते हैं कि ए एज है उस क्यूब का, तो ए क्यूब हो जाएगा। इसको टू वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या होगा, तो L into B into H होता है, L into B into H means हो जाएगा hundred into eighty into sixty four, right. तो अब यहाँ पर इसको फैक्टराइज कर लेंगे, तो हंड्रेड को फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा two into two into five into five into five, तो ये मिल गया आपका हंड्रेड का फैक्टराइजेशन। इंटू एट्टी का करते हैं तो मिलेगा two into two into two into two into five, और यहाँ पे सिक्सटी फोर कर लेते हैं तो मिलेगा आपको two into two into two, फिर यहाँ पे हो जाएगा two into two into two. तो आपने ये फैक्टराइज कर लिया। क्यों किया मैंने यहाँ पर, क्योंकि हमें निकालना है क्यूब रूट इन सब का, तभी तो एज निकलेगा ए। तो यहाँ पर ए निकालने के लिए आपको यहाँ पर ये क्यूब को साइन को हटा दीजिए, तो यहाँ पर ले लीजिए क्यूब रूट, यहाँ लीजिए क्यूब रूट। अब तीन दिन का पेयर बना करके बाहर निकाल लीजिए, मीन्स देखिए यहाँ पे दो, यहाँ पे दो हो गए और एक ये ले लीजिए, तो दो यहाँ से बाहर निकल गया, इंटू फाइव फाइव यहाँ पे दो हैं और एक फाइव यहाँ से ले लीजिए, मीन्स फाइव एक बाहर निकल गया। अब यहाँ से तीन यहाँ पे दो ये हैं सारे, तो यहाँ से एक दो ले लीजिए। अब यहाँ से ये हो गया, यहाँ से वन टू और यहाँ से वन टू, ठीक है। तो हमने क्यूब रूट निकाल लिया यहाँ पर। अब यहाँ पे फाइव या टेन और टेन एट या एट्टी होगा, ये मीन्स आ गया आपका ए, मतलब एज आ गया एट्टी। अभी आंसर नहीं है, अभी निकालना आपको सरफेस एरिया। तो हम जानते हैं surface area of a cube, of a cube क्या होता है, वो होता है सिक्स टाइम्स ए स्क्वायर। तो मल्टीप्लाई कर लेंगे सिक्स इंटू एट्टी का स्क्वायर, सिक्स इंटू एट्टी का स्क्वायर मीन्स मिल जाएगा आपको सिक्स इंटू एट या sixty four, sixty four double zero. तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो डबल जीरो रहेगा यहाँ पे, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर का four, two carry over and six six जा thirty six and two thirty eight, तो three eight four zero centimetre square means आपका ऑप्शन टू करेक्ट है ये वाला। ओके, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और ये दो सिंपल क्वेश्चंस हैं तो बिल्कुल आप रिवाइज कर लिए होंगे, तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thank you so much, bye.